हालो एन वेलकम टू आज चानल टेली सफर्स और फ्रेंड्स फाइनली सोनी टीवी डान्स डेल्टी शो का इस वीकेंड हुआ दा अल्टिमेट फिनाले जिसमें बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटीज नेकी शिरकत इसमें थे सोनी टीवी के शो इंडियाज गौद टैलेंट के जजजेज बादशा शिल्पाशेटी और मनोज मुंतशे साथ ही फेमस कॉरियोग्राफर धरमेश और मीका सिंग भी सभी गेस ने मंच पर आकर जमा दिया था रंग तो अब मुद्दे की बात करें तो इन 13 हफतों में शो को आखिर एंडिंग मिल ही गई वहीं अगर परफॉमेंस की बात करें तो बेस्ट फाइफ के पहले कंटेस्टेंट जमरूद और उनकी कॉरियोग्राफर सोनाली ने दिया शो को बड़ा हेट स्टार्ट उसके बाद रोजा के जंगल डांस ने जजजस को कर दिया शोक उनके जंपस और मूव जेकर गीता कपूर ने उनने बताया शो की इंस्पिरेशन उसके बाद सौमय और कॉरियोग्राफर वर्तिका का परफॉमेंस था लेकिन सौमय वस नॉट एबल टू डांस और प्री फिनाले में भी वो अपनी प्रेजेंस दर्ज नहीं करा पाई तो उनकी जगेली उनकी कॉरियोग्राफर वर्तिका ने और उनके परफॉमेंस ने शिर्पशेटी को कर दिया है रार बेस्ट फाइब के परफॉमर रक्तिम और उनके कॉरियोग्राफर आरेन पात्रा के बहतरीन परफॉमेंस के बाद गॉरफ सर्वान का परफॉमेंस था फर्ट रनर अप रहे जमरूद एंड सोनाली देन थर्ड रनर अप रहे रक्तिम ठकूरिया एंड कोरियोग्राफर आर्डेन पात्रा वहीं सेकंड रनर अप रही टैलेंटेड रोजाराना अब बारी थी विनर की तो इंडियास बेस्ट डांसर की विनर रही सौम्या और वर्त का इंडियास बेस्ट डांसर के सीजन वन में टाइगर पॉप यानि अजे सिंग की कोरियोग्राफर रह चुकी हैं और टाइगर पॉप फर्स सीजन के विनर रह चुके हैं यानि दोनों सीजन की विनर कोरियोग्राफर वर्तिका ही रही है सबी रनर अप्स को मिला एक लाग शेर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलेगा धन्यवाद